हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं अशोक और आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel A K official stenography series में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए डिक्टेशन 80 शब्द प्रति मिनट लेके आया हूँ। दोस्तों, डिक्टेशन के साथ साथ आपको विराम चिन्ह, कोमा और शब्द शुद्धि के बारे में भी बताया जाएगा। दोस्तों, यह डिक्टेशन राजस्थान high court, विधानसभा, SSC, SSB, BSF, NTPC, CRPF, CISF, ITBP, railway और भी ऐसे बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं जिनमें यह डिक्टेट की जाती है। दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आगे नई नई डिक्टेशन मिल सकें। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। महोदय कोमा प्रत्येक कदम फूंक फूंक कर रखना होता है और हो सकता है कि हम कुछ वर्ष गंवा दें विराम लेकिन स्वतंत्रता गंवाने की अपेक्षा वह अच्छा होगा विराम। स्वतंत्रता का अर्थ केवल अपनी सरकार होना नहीं होता विराम बल्कि उसका अर्थ होता है कि हम निर्णय स्वयं कर सकें विराम। हो सकता है कि वे निर्णय गलत हों कोमा लेकिन वे हमारे निर्णय कोमा भारत के निर्णय होने चाहिए विराम। हमें कपड़ा उद्योग की समस्याओं का भी ध्यान है विराम। हमने आधुनिकीकरण के लिए विदेशी सहायता की आवश्यकता को स्वीकार किया है विराम। योजना आयोग ने कपड़ा उद्योग के लिए एक कार्यकारी दल नियुक्त किया था जिसने इसकी समस्याओं पर विचार किया विराम। सिद्धांत रूप में यह निर्णय किया गया कि वित्तीय अभिकरणों के द्वारा धन उपलब्ध कराया जाए विराम। हम अब वित्तीय संस्थाओं से बातचीत कर रहे हैं कि इन उद्देश्यों के लिए उधार की शर्तें कैसे उदार बनाई जा सकती हैं विराम। आपने बंगलुरु की घटनाओं और मुंबई में लिए गए हमारे कुछ निर्णयों की भी चर्चा की है विराम।
आप यह भूल गए हैं कि वे निर्णय वास्तव में कांग्रेस द्वारा पिछले आम चुनाव के शीघ्र बाद किए गए थे विराम उन पर कार्यसमिति में विचार विमर्श और एक राय से सहमति हुई थी और बाद में उन्हें अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने स्वीकार किया था विराम बंगलुरु में हमने केवल मोटे तौर पर नए सिरे से दिशा निर्देश दिया था विराम इसमें कोई संदेह नहीं कि जब तक देश उस दिशा की ओर न बढ़े कॉमा तब तक वह प्रगति नहीं कर सकता विराम मैं नहीं समझती कि आदर्शवाद और व्यावहारिकता को एक दूसरे से अलग किया जा सकता है विराम सभी देशों को अपनी प्रगति किसी न किसी सिद्धांत पर आधारित करनी होती है विराम प्रश्न केवल यह नहीं है कि भारत में क्या हो रहा है कॉमा बल्कि प्रश्न परिवर्तन की लहर का है जो दुनिया भर में देखी जा सकती है विराम यहाँ अनुशासन और धैर्य के अभाव के बारे में काफ़ी कुछ कहा गया है विराम मैं समझती हूँ कि इन शब्दों का प्रयोग करने से पहले आपको इनका अर्थ ठीक से समझ लेना चाहिए विराम आप शायद इसे अनुशासन कहेंगे कि इंग्लैंड में लोगों से बेगार ली जाती थी और उनसे दुर्व्यवहार किया जाता था या छोटे छोटे बच्चे अंधेरी खानों में काम करने के लिए जाते थे और अंधे होकर बाहर निकलते थे विराम जब वे इन सबके प्रति विद्रोह करते थे कॉमा तो आप शायद उसे अनुशासनहीनता कहेंगे विराम देश की स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए हमने जो कुछ किया वह बहुत विलक्षण है। विराम। दोस्तों, मुझे आशा है कि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। और दोस्तों, आप लोग अगर वीडियो को पूरा देखते हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। थैंक यू दोस्तों।